तो दोस्तो आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ Redmi Note 10 Pro के बारे में जो बहुती जल्दी इंडिया में लॉंच हो जाएगा और दोस्तो यहाँ पर जिसके थोड़े बहुत लिक्स आने स्टार्ट हो चुके हैं यह दोस्तो जो चाइना में लॉंच होता है MICC 9 Pro उसके थोड़े बहुत यहाँ पर जो स्पेक्स रहने वाले हैं Redmi Note 10 Pro में जो इंडिया में आएगा तो आज की इस वीडियो में मैं आपको पूरी इंफर्मेशन बताने वाला हूँ Redmi Note 10 Pro के बारे में कि यह कब तक लॉंच होगा और क्या प्राइस रहने वाला तो चलिए दोस्तो वीडियो शबात करते हैं लेकिन उससे पहले आपने इस वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्स्राइब कर देना है अगर दोस्तो सबसे पहले बात की जाए Redmi Note 10 Pro के डिस्पले के बारे में तो यहाँ पर दोस्तो आपको मिलेगे 6.5 इंच की सूपर AMOLED डिस्पले जो आएगी इन डिस्पले फिंगर पेनल सेंसर और साथी दोस्तो आपको देखने को मिलेगी वोटर ट्रोप नोच अगर दोस्तो बात करते हैं इसके प्रोटक्शन की तो यहाँ पर आपको गोडिला गिलास 5 का प्रोटक्शन देखने को मिलेगा Redmi Note 10 Pro में अगर दोस्तो बात करते हैं इसके बैक पैनल की तो Redmi Note 10 Pro में बैक पैनल भी आपको गिलास बैक की देखने मिलेगा यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा Penta Camera का Setup साथ में ही LED Flash अगर दोस्तों बात ही करते हैं इसके Cam Setup के बारे में तो यहाँ पर जो Primary Sensor का वो 108 Megapixel का रहने वाला है और साथ ही दोस्तों आपको 12 Megapixel का Telephoto Sensor और 1 और 8 Megapixel का Telephoto Sensor और 1 20 Megapixel का Ultra Wide Sensor और 2 Megapixel का Dedicated Micro Sensor रहने वाला है और साथ ही दोस्तों आपको मिलेगे Dual Tone LED Flash अगर बात करते हैं Redmi Note 10 Pro की Selfie Camera के बारे में तो यहाँ पर आपको 32 Megapixel का Selfie Camera मिलेगा जो आएगा Screen Flash के साथ में अब दोस्तों बात करते हैं इसके बाद में Redmi Note 10 Pro के Processor के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों आपको देखने को मिलेगा Qualcomm Snapdragon 735 जो एक 5G Supported Chipset रहने वाला है जो आएगा Adreno 620 GPU के साथ में अगर दोस्तों बात करते हैं इसके Operating System के बारे में तो यहाँ पर आपको मिलेगा MIUI 11 जो वेट रहने वाला है Android 10 पर अगर दोस्तों बात करते हैं इसके बाद में Redmi Note 10 Pro के RAM और ROM के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों आपको 6 प्लस 64 GB, 8 प्लस 128 GB और कुछ आने वर्जन देखने को मिल सकते हैं साथ में यहाँ पर आपको मिलेगा MicroSD Card का Sport जो होगा 256 GB तक का अगर दोस्तों बात करते हैं इसके बाद में Redmi Note 10 Pro की बैंटरी के बारे में तो यहाँ पर दोस्तों आपको मिलेगी 5000 mAh की बैंटरी जो आएगी 30 W की Fast Charging के साथ में और साथ दोस्तों यहाँ पर आपको मिलेगी USB Type-C, 3.5 mm Ode Jack, IR Blaster और Bluetooth 5.2 अब दोस्तों बात करते हैं इसके बाद में Redmi Note 10 Pro के लॉंच के बारे में और प्राइस के बारे में दोस्तों जो Redmi Note 10 Pro है यह लॉंच होने वाला है इंडिया में जनवरी जाफिर फरपरी 2020 के दोरान और दोस्तों इसका जो प्राइस होगा वो आपको अराउंड 18 से 20 ऐार के आसपासी देखने को मिलने वाला है